Hello guys welcome to my channel. तो जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया है, उन लोगों को पता होगा कि मैं हाल फ़िलहाल में गई थी पारसनाथ और वहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया। उस दिन मैंने व्लॉगिंग भी की और पूरा दिन मेरा बहुत ज़्यादा अच्छा रहा। ये वीडियो जो है वो एक डेढ़ मंथ पहले की है, बट मैं इसमें वॉइस नहीं डाल पा रही थी, वॉइस रिकॉर्ड नहीं कर पा रही थी, इस वजह से मैं आप लोगों को आप लोगों के साथ मैंने ये वीडियो शेयर नहीं की थी। बट अभी जब मुझे ये वीडियो याद आई है कि चलिए आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, तो देख सकते हैं बहुत कुछ हम लोगों ने ले जाने के लिए बनाया हुआ था रात में ही, और मैंने सुबह गेट रेडी विथ मी भी शूट किया। बहुत अच्छा रहा ये वीडियो, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद भी आया है। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप लोग जाके देख सकते हैं। तो देख सकते हैं सुबह छः बजे का टाइमिंग हम लोगों ने सोचा था, बट साढ़े सात बज गया और फिर हम लोग रेडी हो गए सभी लोग और सुबह सुबह हम लोग चल दिए। तो देख सकते हैं सुबह सुबह बहुत ज़्यादा कोहरा है, ठंडा है, दिसंबर का मंथ है, तो सोच सकते हैं आप लोग कि कितना ज़्यादा ठंडा होगा। और अगर आप लोग बाहर से हो या फिर झारखंड से हो, आप लोग प्लीज़ एक बार पारसनाथ आओ, यहाँ का माहौल यहाँ घूम कर देखो, फील करो, बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को। मैं तो फर्स्ट बार जा रही हूँ, मुझे अभी कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ। तो देख सकते हैं इतना कोहरा था कि सुबह सुबह कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था और बहुत ही अच्छा लगा वहाँ जाके, बहुत कुछ हम लोगों ने इंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। हम लोग सोचे थे कि वहाँ पे हम लोगों को पिकनिक करना है, बट वो हो नहीं पाया क्योंकि वहाँ चढ़ चढ़ने में ही हम लोग इतना ज़्यादा थक गए, इतना ज़्यादा थक गए कि क्या बताएँ। और ऊपर ठंड का मौसम था तो हम लोग इतना ऊपर चढ़ भी गए। वही गर्मी का टाइम रहता तो फुल फैमिली के साथ चढ़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और रास्ता में हम लोगों ने सेंटर फ्रेश वगैरह वगैरह भी ख़रीदा क्योंकि बहुत लोग होते हैं जिनको आ, कार में उल्टी वगैरह होता है, प्रॉब्लम होता है, तो इसलिए हम लोगों ने पहले ही ये चीज़ कर लिया था कि हम लोगों को ये प्रॉब्लम ना हो। छोटे छोटे बच्चे लोग भी हम लोगों के साथ गए थे, मतलब हम लोग फुल फैमिली गए हुए थे, मेरे छोटे भाई बहन सभी लोग। और बहुत ज़्यादा हम लोगों ने एंजॉय किया। वहाँ पहुँचने के बाद हम लोगों को कार यहाँ पे पार्क करना होता है, जैसे कि बस वगैरह से भी जो लोग जाते हैं वो यहाँ पे अपना रुकना पड़ता है यहाँ पे, क्योंकि जाम हो जाता है। अगर आप आगे अगर कार वगैरह ले जाओगे तो जाम हो जाता है, इसलिए यहाँ पे हम लोगों को रोक दिया गया। यहाँ से हम लोगों ने ऑटो लिया और ऑटो जो है हम लोग को मेन गेट के पास छोड़ दिया और मेन गेट के बाद हम लोग यहाँ से जो है चलना स्टार्ट करेंगे सभी लोग। और बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया। देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो फुल फैमिली है, आप लोग देखोगे पूरा वीडियो, आप लोग एंजॉय करो और देखो कि यहाँ पे हम लोग कैसे गए। तो देख सकते हैं बच्चा लोग जो है, बच्चा लोग भी यहाँ पे डंडा वगैरह बेच रहा था। वहाँ पे खाने का आपको कुछ भी ले जाने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब कुछ वहाँ पे मिल रहा था। और जितना ज़्यादा आप सामान अपने साथ कैरू करो, कैरी करोगे उतना ज़्यादा आपको प्रॉब्लम होगा। और हम लोगों ने वही किया था, बहुत ज़्यादा, बहुत सारा हम लोगों ने बैग वगैरह लेके गए थे हम लोग, खाने का सामान, इस वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ हम लोगों को चढ़ने में। बट बाकी हमारा जो ये जर्नी है वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहा। देख सकते हैं रास्ता में पानी वगैरह का भी पूरा प्रबंध है, सभी सभी चीज़ आपको मिलेगा वहाँ पे, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। बच्चा लोग जो है वो बहुत ही ज़्यादा फुर्ती से पहले चलता है और फिर लास्ट में थक जाता है। जैसे कि मेरा भाई जो है आप देख सकते हैं आगे आगे सबसे आगे आगे चल रहा है, बट कुछ देर के बाद वो थका और ये हम मानते हैं कि वो इतना ऊपर कैसे चढ़ गया, ये चीज़ आप देख सकते हो। बहुत ज़्यादा हम लोग वहाँ पे इंजॉय किए, सभी लोग इंजॉय किए, बहुत मज़ा आया। और देख सकते हैं हम लोग जब वहाँ चलते जा रहे थे तो लग रहा था कि और कितना दूर और कितना दूर, और सभी लोग बोल रहे थे कि और एक घंटा और एक दो घंटा ऐसे करके बोल रहे थे, बट इतना लंबा वो डिस्टेंस है कि उसको मीटर में हम नाप ही नहीं सकते या किलोमीटर में बता ही नहीं सकते कि कितना ज़्यादा है। ठीक है, इतना ज़्यादा वो लगा लंबा चलने के टाइम। और हम लोग एक गलती और किए थे कि हम लोग शॉर्टकट ले रहे थे। आप लोग बिल्कुल भी शॉर्टकट मत लेना, जो रोड का रास्ता बना हुआ है उसी में आप लोग आना जाना। तो देख सकते हैं बंदर वगैरह भी दिखा, उसको भी मैंने आप लोगों के लिए शूट किया। और वहाँ पे बहुत ही अच्छा माहौल है, सभी लोग एक दूसरे का मदद करते हुए चढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और शॉर्टकट जो है उसको बिल्कुल मत अपनाइएगा। यहाँ पे जो है बाइक वगैरह को रोका जा रहा था क्योंकि सभी लोग पैदल चल रहे थे आगे। जो राइडर है वो लोग आप लोगों राइडर जो है वो सभी लोगों को लेके जा रहे थे। किन्हीं को अगर चलने में दिक्कत हो रहा था उन लोगों को लेके जा रहे थे। देख सकते हैं फ्रूटी वगैरह का पूरा इंतज़ाम है, आप लोग वहाँ पे परचेस कर सकते हो, ले सकते हो। और यहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सा रेट रेस्ट कर लिया हम लोगों ने, क्योंकि इतना हम लोग थक गए थे कुछ ही दूर जाने के बाद, फुल फैमिली के साथ जा रहे हैं ना, तो थोड़ा धीरे धीरे चलना पड़ रहा था। और उतरने के टाइम हम लोग को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ, उतरने का टाइम का भी मैं बताऊँगी। तो देख सकते हैं फर्स्ट मंदिर यहाँ पे हम लोग पहुँच गए और यहाँ पे हम लोगों ने थोड़ा फ़ोटो शूट वगैरह किया। यहाँ का जो माहौल था वो बहुत ज़्यादा अच्छा था। यहाँ पे ही हम लोग चढ़ के हम लोगों ने सोचा कि नहीं और ऊपर क्या जाएँ, इतना ज़्यादा हम लोग थक गए थे। बट फिर लास्ट में हम लोग हम लोग सोचे कि नहीं, जब ये इतना सुंदर है तो ऊपर हम लोगों को ज़रूर देखना चाहिए कि ऊपर और कितना अच्छा बना हुआ होगा। और फर्स्ट टाइम था तो देखने का बहुत ज़्यादा इच्छा था। बंदर वगैरह तो इतना ज़्यादा था वहाँ पे, सभी लोग अपना जो सामान है वो एकदम अच्छे से रख रहे थे क्योंकि बंदर लोग उठा के ले जाएगा। तो इस वजह से हम लोग सामान जो है बहुत अच्छे से कैरी किए थे। बैग वैग में अपना जो भी फ़ोन है और ईयरफोन वगैरह कुछ भी नहीं लगाना होता है वहाँ पे, तो सारा कुछ हम लोग बैग में डाल लिए थे। सामान जो है आप लोग बहुत कम कैरी करना मैं ये बोलूँगी। और अब अगर आप लोग कहीं और से देख रहे हैं, झारखंड के अलावा अगर कहीं और से आप लोग देख रहे हैं तो प्लीज़ एक बार पारसनाथ आओ, यहाँ पे बहुत आप लोग इंजॉय कर सकते हो, यहाँ पे फ़ोटो शूट करवा सकते हो। और सबसे अच्छा कि यहाँ पे आप लोग अपना एक्सपीरियंस जो है शेयर कर सकते हो कि कैसा यहाँ का आप लोगों को लगा माहौल। बहुत ही अच्छा था, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आया और बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं वहाँ पे जाके। और मैं आप लोगों को भी सजेशन करूँगी कि प्लीज़ आप लोग भी आओ, घूमो फिरो। फिर वहाँ से हम लोग जो मंदिर से निकलने के बाद फ़ोटो शूट करने के बाद निकले, उसके बाद हम लोगों ने सोचा कि नहीं, हम लोगों को आगे बढ़ना ही है। और वही सोच के हम लोग वहाँ से निकले थे। अगर आप पारसनाथ जाओ तो सबसे पहले अपने मन में ठान लेना कि नहीं, हम लोगों को ऊपर चढ़ना ही है।
तभी आप चढ़ पाओगे। नहीं तो फिर क्या है कि इतना लंबा रास्ता है कि आप लोगों को लगेगा कि और कितना और कितना, और हम लोगों को भी वही चीज़ लग रहा था। वहाँ पे पहुँचने के बाद जो सुकून मिला हम लोगों को कि मैं क्या बताऊँ, इतना ज़्यादा वहाँ का माहौल अच्छा था और भीड़ भी था, ऐसा नहीं था कि भीड़ नहीं था, पर बहुत अच्छा लगा। ऊपर से जो सीन दिखता है, आप देख सकते हो कैमरा में, बहुत ही अच्छा सीन था, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। वहाँ पे भी हम लोग कुछ देर रुके और डर था कि कहीं शाम ना हो जाए, क्योंकि फुल फैमिली आए हुए थे। तो हम लोगों ने वहाँ से तुरंत मतलब 10-15 मिनट रुके होंगे, ज़्यादा टाइम हम लोग वहाँ पे नहीं रुक पाए और फिर निकल गए। यहाँ पे देख सकते हैं डस्टबिन वगैरह भी है रास्ता में, अगर कुछ भी आप खाते हो तो उसका रैपर वगैरह फेंक देना डस्टबिन में, क्योंकि इधर उधर फेंकोगे तो किसी और को प्रॉब्लम होगा। तो ये सब चीज़ों का थोड़ा आप लोग ध्यान रखिएगा अगर आप लोग जा रहे हो तो, मैं यही बोलूँगी। सुबह मतलब सुबह सॉरी शाम को उतरते टाइम मतलब हम लोग देख सकते हैं कैसा शाम हो गया था, छः बज गया था और इतना टाइम लगा, मतलब ज़्यादा टाइम चढ़ने में ही लगा, उतरने में तो ज़्यादा टाइम नहीं लगा, क्योंकि उतरने के टाइम क्या होता है कि ऐसा लगता है कि कोई पीछे से धक्का दे रहा है, उस तरह का लगता था। और फिर हम लोग लास्टली उतर गए। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ये नीचे का माहौल है, नीचे में जो है बहुत ज़्यादा लाइटिंग वगैरह फिक्स था, बहुत अच्छा लग रहा था, पूरा धार्मिक स्थल है ये और ऐसा ही फील आ रहा था और बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। उसके बाद हम लोग उतरे और उसके बाद हम लोग घर आ गए। घर आने के बाद मैं इतना बताऊंगी कि दो तीन दिन मैं तो रेस्ट की हूँ और पूरा फैमिली मेरा बहुत ज़्यादा थक गया था, सभी लोग थक गए थे, मेरा भाई भी थक गया था और सभी लोग थक गए थे। तो हम लोगों ने तीन चार दिन मतलब वो एक होता है ना कि बहुत ज़्यादा रेस्ट किया, पैर एकदम खींचने लगा। वहाँ पे तो कुछ पता नहीं चलेगा आपको कि वहाँ पे कुछ होता है ना कि थक गए हैं या फिर प्रॉब्लम हो रहा है, वैसा कुछ भी नहीं। घर आने के बाद जो आपका पैर है वो इतना खींचने लगेगा कि क्या बताएं। फिर यहाँ से हम लोग ऑटो लिए और सोचे कि नहीं जितना जल्दी हो सके अब हम लोग निकलेंगे, क्योंकि ज़्यादा टाइम करने से अच्छा नहीं है और फिर रात भी हो रहा था ना, हम लोगों को मतलब रिटर्न भी होना था एक ही रात में, तो इस वजह से हम लोग तुरंत, क्योंकि सुबह में हम लोग साढ़े सात बजे निकले हैं और अगर छः बजे तक भी नहीं पहुँच पहुँचते हैं घर तो समझिए कि मतलब पूरा दिन हम लोगों का वहाँ पे निकल गया। तो फिर हम लोग जब आने लगे बहुत ज़्यादा इंजॉय किए, मज़ा आ गया पूरा। ये जर्नी है जो वो बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ शेयर करके। तो वीडियो देख रहे हैं तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। जो लोग मुझे इतना दूर तक देख रहे हैं वो जो है मुझे कमेंट कीजिएगा, ठीक है, कि हाँ मैंने पूरा वीडियो आपका जो है देखा है, ठीक है। Thank you for watching, bye bye, take care, ढेर सारा प्यार।